राजस्थान के कन्हैया लाल की मुस्लिम भेड़ियों के द्वारा जिस प्रकार गला रेत कर निर्मम हत्या की गई, वह बेहद शर्मनाक है, संपूर्ण मानवता के लिए चुनौती है। नूपुर शर्मा का मामला तो न्यायालय में चल रहा है, प्रतीक्षा करनी चाहिए थी। क्या तुम्हारा न्यायपालिका पर विश्वास नहीं है? तुम देश को शरीयत के हिसाब से चलाना चाहते हो, ध्यान रखना यह देश संविधान के अनुसार चलेगा। कितने ही मुस्लिम नेताओं ने हिंदू आस्थाओं का अपमान किया है। उस दिन से डरो जब हिंदू भी इसी सिक्के में उस अपमान का जवाब देने लगेगा, वो कर सकता है। कल्पना कीजिए, क्या तुम देश को अफगानिस्तान बनाना चाहते हो? सड़कों पर फैसला भीड़ तंत्र के द्वारा होगा, जहां पर ओवैसी, रहमानी, मदनी इन जैसे लोग इस कट्टरता की आग को लगाते हैं। अखिलेश, मुलायम, राहुल गांधी, गहलोत, ममता, इन जैसे लोग जो ब्रिगेड के सरगना है, सेकुलर ब्रिगेड के, वो इस आग को भड़काते हैं। परिणाम हमारे सामने दिखाई दे रहा है। हिंदू समाज इस स्थिति को स्वीकार नहीं करेगा। गहलोत सरकार का तो बयान बहुत अपमानजनक है, चिंताजनक है। दस दिन पहले ट्वीट करके इन हत्यारों ने अपने कारनामे की जानकारी दे दी थी। सोते रहे। कन्हैयालाल मर जाएगा फिर करेंगे काम, फिर हत्यारों को पकड़ा जाएगा। और जब ये हत्याकांड हो गया उसके बाद भी कहते हो ये मोदी को बयान देना चाहिए था, ऐसी हत्याएं, ऐसे कांड नहीं होने चाहिए। ये कांड मोदी के नहीं, तुम जैसे लोगों के प्रश्रय पर होते हैं। हिंदू समाज इसको स्वीकार नहीं करेगा। पूरे देश में हमने इसका विरोध करने का तय किया है। प्रजातांत्रिक तरीके से पूरे देश में प्रदर्शन होंगे, धरने होंगे और हिंदू समाज का संकल्प जागृत किया जाएगा। अगर सरकारें शांत रहेंगी तो समाज अपने सम्मान की रक्षा स्वयं करेगा।